नमस्कार मेरी पहरे दूस्तों मैं हूँ आपका हो शेफ धिराज आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं किस प्रकार से आप से करते हो जो यह वीडियो है वह हमारा F&B service से related, तो जो भी हमारे stewards होते हैं, waiters होते हैं, या फिर restaurant के honor हैं, वो समझ सकते हैं कि किस प्रकार से आप अपनी saver service करेंगे, saver service का प्रयोग कहां पर किया आ जाता है, जहां पर हमारे Indian restaurant होते हैं, हमें रोटियां serve करनी होती है, दाल serve करनी होती है, chicken serve करना होता है, noodle serve करना होता है, इसी प्रकार के item ठीक है, जो की हमको platter से, ठीक है, एक platter है, platter के अंदर चाहे दाल है, चामल है, ठीक है, या फिर रोटी की basket है, उसको कैसे हम लोग, जो customer बैठ चुका है चेर पे, जिसके सामने plate परी है, उसे कैसे serve करेंगे, दूसरा silver service का use किया जाता है, ज कैसे serve करूँगा, या फिर कोई dessert है, तो उसे मैं कैसे service करूँगा, तो यहाँ पर कुछ rule regulation होते हैं, जिनके की बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ, तो जो भी owners हैं, या जो stewards हैं, वो इस वीडियो से यह सारी सीज़े सीख सकते हैं, और real time पर अपनी job के अंदर, या जो honors हैं, अपने restaurant के अंदर उसको apply कर सकते हैं, वीडियो में मैं आगे बढ़ू, यहाँ पे हमारे कुछ programs हैं, ठीक है, एक हमारा how to make customer happy का program है, जो कि लगबग हमारे 5 घंटे का video course है, जो specially हमारे restaurant honor के लिए, कि वह यह कैसे guest को serve करते हैं, पूरा सिखाएगा, आपको से enroll कर सकते हैं, और जो भी student यहाँ पे हमारे service related हैं, अपने IT या JT या किसी भी प्रकार के interview की preparation कर रहे हैं, उनके लिए हमारे पास questionnaire है, 200 plus questions का, जिसको कि आप सीख के समझ के अपने interviews जाके दे सकते हैं, और उन्हें crack कर सकते हैं, दोनों के link नीचे description में मिल जाएंगे, आप हमसे connect कर सक सकते हैं, और उन्हें ले सकते हैं, silver service मतलब है platter to plate, customer बैट चुका है, अब हमको उनको serve करना है, तो यहाँ जो सबसे पहला rule आ जाता है, वो है कि आपको हमेशा जो भी waiter होगा, steward होगा, manager होगा, captain होगा, वो हमेशा left hand side की तरफ से ही आएगा, और अपने guest को वहाँ पे serve कर आपका chicken टिक का है, यह पनी टिक का है, यह दाल है, यह rice है, जो भी वो बोलेगा, और सासाथ यह भी mention करेगा, कि भाईया, यह wedge है, non wedge है, seafood है, टीक है, ताकि guest को पता चले कि भाईया, वो क्या actually में खा रहा है, जो उसने order करा है, वही यह कोई गलबड तो नहीं, तो यह हमा किसमे right hand में carry करता है, टीक है, जैसे हमारी chopstick होती है, वैसी को carry करते हैं और एक हाथ से उन दोनों चीज़ों को use करते हैं, टीक है, तो उससे वो serve करेगा क्या, कोई भी chicken का piece, या फिर दाल होगी या हमारा, टीक है, या फिर rice होगी, या फिर noodle होगी, तो इस चीज का हमको ध प्रतन है, टीक है, उसको में रखूँगा, उस डिश को रखूँगा, rice हो सकता है, chicken हो सकता है, नुदल हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, टीक है, तो इसको right hand side से gear की साहिता से उनको में serve करूँआ, तो इस बात का आपको ध्यान रखना है, इसके अलावा अगर आप Indian bread serve कर र पर ही रखना है, और जो भी चीज आप serve कर रहे हैं, वो customer को आपको smile के साथ serve करनी है, यहाँ पे आपको थोड़ी सी दूरी भी आपको बना कर रखनी है, अपने customer से जब आप अपनी silver service कर रहे हो, खासकर जब आप platter से customer की plate पर खाना डाल रहे हो, बाकि और भी कई सारी etiquettes ह होते हैं कैसे gas को बिठाना है, कितनी दूरी बनाए रखनी है, कौन सा पैर आपका पहली आना चाहिए, वो सारी बात यह बात है, बड़े common बात करो, तो left hand side को serve करना है, और अपने जो gear से उनको properly इस्तमाल करना है, तो यह हो गया पहला रूट, दूसरा आता है हमारे जो pre-pl बात करें का सकतना है, अब अपने गेस्त को, तो guest भी खुष रहेगा, आप भी कुष रहोगे, डिक तो यह साय, हो जाएगी तो यह हमारी के बारे में था इसक अलावा सब्सक्रास इसके सब्सक्राइब सब्सक्राइब ऑफ ना नए वीडियो तर्थर्थ की द्थ, झाल verk Seniorúsica